सिर्मोर जिला में NDRF द्वारा लोगों को आपदा प्रबंधन पर जागरू किया जा रहा है चौदवी वाहिनी राष्ट्रिय आपदा मोचन बल नालागर की टीम द्वारा आपदा प्रबंधन पर जानकारी दी जा रही है चार अप्रेल से शुरू हुआ ये जागरूकता अभ्यान आगामी अठारा अप्रेल तक चलेगा डॉक्टर वाईयस परमार डिगरी कॉलेज नाहन में अंडियारफ की इस टीम द्वारा जहां उपकरन प्रदर्शनी लगाए गई वहीं कॉलेज के सैंकडो छात्रों को आप्दा संबंधी जानकारी भी दी गई रेजनल रेस्पॉंस सेंटर नालागर के असिस्टेंट कमांडर सागर सिंग पाल ने बताया कि सरमार जिला में उपमंडल स्तर पर जागरुकता कारिकरम आये जित होंगे जिसका मुख्यों देश्य लोगों तक आप्दा प्रबंधन से जुड़ी जानकारी पहुचाना है ताकि किसी भी आप्दा के समी जानमाल के नुकसान से बचा जा सके मैं मेरी कंपनी इस वर्तमान समय में नालागर जो की एक रिजिनल रिस्पॉंस सेंटर के रूप में तैनात है और हम एक पंदा दिन का फेमेक्स एकसराइस जो की दो दिन पहले मंडे से लेकर के चार अप्रेल से लेकर 18 अप्रेल तक यहां पे प्रोग्राम बनाया है जिसमें कि हम सिर्मौर डिस्टी के सभी तैसीलों को कवर करेंगे इस चौदन के प्रोग्राम में और अभी हमारी डिस्टी सिर्मौर सर्थ से मीटिंग भी हुई है जिसमें कि हम यहां के कम्यूटी अ उनका भी हम विजिट करेंगे समय समय पर यह जो फैम्मेक्स एक्सरसाइज इसका एक मकसद यह भी है कि हमारे पास रिसोर्स और जो दिस्टिक अथर्टी है उनके पास क्या का रिसोर्स आपर होने पर हम इनको कैसे इस्तिमाल कर सकते हैं और उसके कोडिनेशन और कोपरेशन क के लिए एके मीटिंग चोदन का प्रोग्राम रखा गया है